दोस्तों, योगी सरकार में मंत्री लक्ष्मीनारायण चौधरी द्वारा दिया गया यादवों के खिलाफ बयान, जिसमें उन्होंने कहा था कि अहीरों का तो काम है जानवर पालना, अहीरों का तो खानदानी पेशा है जानवर पालने का, इस बयान को लेकर विवाद कम होने का नाम नहीं ले रहा है। यादव समाज के लोग जहां पर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ही ज्यादा आक्रोशित नजर आ रहे हैं, यादव समाज की तरफ से बार-बार माफी की डिमांड की जा रही है और बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो इनके ऊपर कार्रवाई की भी मांग कर रहे हैं। वहीं समाजवादी पार्टी भी अब मैदान में कूद चुकी है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज यादव काका सामने आए हैं और वीडियो के माध्यम से उन्होंने लक्ष्मीनारायण चौधरी को जवाब देने का काम किया है। सबसे पहले आप सुनिए कि मनोज यादव काका ने लक्ष्मीनारायण चौधरी को लेकर क्या कुछ कहा है।
उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री लक्ष्मी नारायण ने जो बयान दिया है कि उत्तर प्रदेश के यादवों को समेत पूरे देश के यादवों को और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष akhileshyadav जी को संबोधित करते हुए कि आपका काम तो गाय भैंस चराने का है, ये वही लोग हैं। असल में वो जो मंत्री हैं वो मंत्री अपनी भाषा नहीं बोल रहा, भाषा उसकी बस बात है, उसकी जुबान है, उसके पीछे जो मंतव्य है और जो विचार है वो आरएसएस का, मोदी जी का और योगी आदित्यनाथ जी का है, भारतीय जनता पार्टी का है, जो हमेशा से दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों से जो चिढ़ते हैं, जो ये चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि एक विशेष वर्ग के लोग सब्जी काटें, एक विशेष वर्ग के लोग भैंस चराएं, एक विशेष वर्ग के लोग आ, मछली का काम करें, वो यही लोग हैं। मनुस्मृति यही तो कहती है, जो मानवतावाद से, जो इंसानियत से जो नफरत करने वाले लोग हैं। लेकिन उनको ये बताना चाहते हैं कि जब आपने और नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने आरक्षण खत्म कर दिया, जब ओवरलैपिंग खत्म कर दिया, जब आपने इंदिरा साहनी आयोग के जो रिपोर्ट थी उससे भी ज़्यादा आरक्षण दे दिया, तो भी इस दौर में भी अब आपके संज्ञान हेतु बताना चाहते हैं कि अब जात नहीं प्रतिभाओं का चल रहा और आपकी मनुस्मृति नहीं संविधान चल रहा। आपको संज्ञान नहीं है। अब यूपीएससी में भी सबसे टॉप करने वाले लोग यादव हैं, इस देश से लेकर के दुनिया भर में जहाज उड़ाने वाले लोग यादव हैं, इसरो में यादव हैं। आपके संज्ञान हेतु बताना चाहेंगे कि फेसबुक में यादव हैं, ट्विटर में यादव हैं और हर जगह हैं और दलित पिछड़े हर जगह हैं। आप अपने इस मानसिकता से बाज आइए।
तो समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता मनोज यादव ने साफ-साफ कहा है कि यह बयान लक्ष्मीनारायण चौधरी के नहीं है, बल्कि इस बयान के पीछे सोच योगी जी की है, भाजपा की ब्राह्मणवादी मानसिकता की है, आरएसएस की जातिवादी मानसिकता की है। मोदी सरकार, भाजपा, आरएसएस जो दलित पिछड़ों से नफरत करती है, उसी सोच को लक्ष्मीनारायण चौधरी का बयान सामने लाने का काम कर रहा है। इसके अलावा मनोज यादव काका ने साफ-साफ आरोप लगाया है कि बीजेपी वाले मनुस्मृति को मानने वाले लोग हैं, देश के अंदर मनुस्मृति लागू करना चाहते हैं और मनुस्मृति के हिसाब से ही लोगों के कामों का विभाजन करना चाहते हैं। जैसे कि पहले के जमाने में कुछ लोग मछली पालन का काम करते थे, तो ये लोग आज भी चाहते हैं कि उस जाति के लोग केवल उसी प्रकार का काम करें। जैसे कि मैंने आप लोगों को पुरानी वीडियो में उदाहरण दिया था कि पहले के ब्राह्मण जाति के लोग भीख मांगने का काम करते थे, तो इनके हिसाब से क्या ब्राह्मण जाति के लोग आज भी भिक्षा मांगने का ही काम करें? ये सरासर गलत बात है। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग बात जानते हैं क्या है? ये जो मंत्री है लक्ष्मी नारायण चौधरी, ये किस जाति से आता है? तो दोस्तों जब मैंने इसकी जाति के बारे में रिसर्च किया तो मुझे मालूम चला कि ये जाट समुदाय से आता है, उस जाति से आता है जिसका खुद का काम पशुपालन का है, जो खुद गाय और भैंस चराने का काम करते हैं। उस जाति से आने वाला व्यक्ति यादवों के बारे में ये बात कर रहा है, यादवों को तंज कस रहा है कि अहिर जाति का तो काम पशुपालन करने का है, अहिर जाति का तो काम गाय भैंस चराने का है। चलो अगर किसी और जाति का व्यक्ति कोई कहता तब मैं समझ सकता था। व्यक्ति खुद उसी जाट समुदाय से आता है और ये खुद यादवों के बारे में इस प्रकार की बात कर रहा है। इसे तो शर्म आनी चाहिए कि जाट समुदाय से होने के बावजूद यादवों के बारे में इसने इस प्रकार की बात कही है। आज पूरे देश के अंदर जाट समुदाय के लोग बीजेपी से नाराज हैं, क्योंकि जितना ज्यादा बीजेपी ने जाटों के ऊपर जुल्म और सितम किए हैं, उतना ज्यादा जुल्म इस सरकार से पहले किसी ने भी जाट समुदाय के ऊपर नहीं किया। चाहे वो किसान आंदोलन को ले लीजिए, किस तरीके से बीजेपी ने जाटों को बदनाम करने का काम किया। अभी हाल ही में दिल्ली के जंतर मंतर पे हमारे देश की जो महिला पहलवान थी वो भी जाट समुदाय से आती थी, उनके साथ किस तरीके से बीजेपी के अ, सरकार ने बर्ताव किया, जाट समुदाय इसको देख रहा है। इसके बाद इस मंत्री जी को भी मैं थोड़ा सा आईना दिखाना चाहता हूं। मंत्री जी से कहना चाहता हूं कि मंत्री जी, आप जिस बीजेपी की भाषा बोल रहे हैं और बीजेपी की बातों में आकर अहीरों के ऊपर तंज कस रहे हैं, वो बीजेपी वाले, वो ब्राह्मणवादी मानसिकता वाले आपकी जाति के बारे में क्या सोचते हैं, थोड़ा इसके ऊपर भी विचार कीजिए। ये है सुब्रमण्यम स्वामी जो कि ब्राह्मण जाति से आते हैं। देखिए जरा जाटों के बारे में यह क्या कमेंट कर रहे हैं।
जैसे जाट जाट होते हैं शूद्र।
सुना मंत्री जी, ये बीजेपी के नेता, बीजेपी के सांसद सुब्रमण्यम स्वामी हैं जो कि ब्राह्मण जाति से आते हैं। ये आपकी जाति को शूद्र बता रहे हैं, बोल रहे हैं कि जाट तो शूद्र होते हैं। इसके अलावा मैंने गूगल पर जब सर्च किया तो दैनिक भास्कर, जो कि एक बहुत ही प्रतिष्ठित अखबार है, उसका एक आर्टिकल मेरे सामने आया। वो आर्टिकल मैं आप सभी लोगों के सामने पढ़ के सुनाना चाहता हूं और मंत्री जी तक इस वीडियो को जरा पहुंचाइएगा, वो भी इस आर्टिकल में जो बात लिखी है उसको पढ़ें। इस आर्टिकल में लिखा है कि जाट बुद्धिजीवियों के मुताबिक प्राचीन काल में जाटों को चांडाल, मार्शल व लकड़हारा कहा और माना गया है। ये जाट बुद्धिजीवियों का मानना है कि पुराने जमाने में, प्राचीन काल में जाटों को चांडाल कहा जाता था, लकड़हारा कहा जाता था। इसमें बताया गया है कि पहले जाटों की पहचान कुत्तों द्वारा सुंघवा कर करवाई जाती थी।
ये दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूं, बल्कि दैनिक भास्कर के इस आर्टिकल में ये बात लिखी गई है कि जाटों की जो पहचान करवाई जाती थी वो कुत्तों को सुंघवा कर करवाई जाती थी। इस तरह की हालत जाट समुदाय की प्राचीन काल में थी। इसके बाद इसमें लिखा गया है, इस प्रतिवेदन के माध्यम से प्राचीन भारत में जाटों की दयनीय स्थिति बताई गई है। आगे इसमें लिखा गया है कि जाट विद्वान जितेंद्र सिंह ने ब्रिटिश काल को जाटों के लिए अच्छा बताया है। इस पूरे आर्टिकल से एक बात सिद्ध होती है कि जो प्राचीन काल में जाटों की स्थिति थी वो बहुत ही ज्यादा दयनीय थी, उनको चांडाल समझा जाता था, कुत्तों द्वारा सुंघवा कर उनकी पहचान की जाती थी। वो तो ब्रिटिश काल आया तब जाकर जाटों को पुलिस में भर्ती मिली, जाटों के लिए रेजिमेंट बनाया गया, तब जाकर उनके समाज में सुधार आया, ऐसा इस आर्टिकल में लिखा है। मंत्री जी को इस आर्टिकल को पढ़ना चाहिए और सोचना चाहिए कि बीजेपी के लोग जिस विचारधारा को मानते हैं वो विचारधारा इनकी जाति के बारे में क्या सोच रखती है। और दोस्तों यही कारण रहा होगा जिसके वजह से जो जाट समाज हिंदू धर्म का पालन करता था, बड़ी संख्या में प्राचीन काल में जाट समाज ने इस हिंदू धर्म को त्याग दिया और वो सिख धर्म में परिवर्तित हो गया। आज सबसे ज्यादा सिख धर्म में अगर कोई कम्युनिटी आती है तो वही हिंदू जाट आते हैं, जो अब सिख जट बन चुके हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो जाट समुदाय के लोग हैं वो हिंदू धर्म को ना मानकर आर्य समाजी हो गए हैं। जैसे कि जाटों के सबसे बड़े नेता चौधरी चरण सिंह और उनके पुत्र जय, उनके पुत्र अजीत सिंह, उनके पोते जयंत सिंह आर्य समाज को मानता है। अब यहाँ पर बहुत सारे दलित विचारधारा के लोग यहाँ पर कहेंगे कि तुम तो अपने आप को बहुत बड़ा क्षत्रिय मानते थे, आज तुम बीजेपी के खिलाफ बात बोल रहे हो। जब हम लोग तुम्हें शूद्र कहते थे तब तुम हमें गाली देते थे। तो मैं उन सबसे ये बात कहना चाहता हूं कि तुम्हारे में और मेरी सोच में एक जरा सा डिफरेंस है। तुम लोग अपने आप को शूद्र मानते हो, यानी कि बीजेपी वाले या बीजेपी की विचारधारा वाले तुम लोगों को शूद्र मानते हो और तुम लोग उस चीज को स्वीकार कर लेते हो। लेकिन मेरी सोच ये कहती है कि हमारे बारे में कोई क्या विचार रखता है, क्या सोचता है, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता है। हम अपने आप को क्यों शूद्र समझें? यदि कोई हमें गाली देता है तो हम उस गाली को स्वीकार क्यों करें? हम पलट के उसको एक और गाली देंगे। क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि अगर तुम लोग अपने आप को शूद्र समझते हो तो जो ब्राह्मण तुमको समझते हैं तुम उसी बात को तो स्वीकार कर रहे हो। जिस ब्राह्मणवादी मानसिकता से तुम आजादी की बात करते हो उसी ब्राह्मणवादी मानसिकता के शूद्र मानकर अपने आप को गुलाम साबित कर देते हो। सही मायने में अगर ब्राह्मणवादी मानसिकता का कोई गुलाम है तो हमारे दलित विचारधारा के लोग हैं जो आज भी ब्राह्मणवादी मानसिकता के गुलाम हैं। जहां तक मेरी बात है, मैं उनकी सोच को स्वीकार नहीं करता हूं और इसीलिए मैं मानता हूं कि मैं ब्राह्मणवादी मानसिकता का गुलाम नहीं हूं। हमारे बारे में कोई गलत बोलता है तो हम ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे राजपूत हो, चाहे किसी जाति धर्म से आने वाला व्यक्ति हो। बाकी आप सभी लोग क्या सोचते हैं कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम यहाँ पर भी मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी। मैं चाहूंगा कि आप लोग इसे भी शेयर कर लें।